Hello everyone and welcome back to my channel. तो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे हमारा क्लास नाइन का पोएम जिसका नाम है the duck and the kangaroo. ये डक और kangaroo के बीच के बातें जो कन्वर्सेशन हो रही है उसके बारे में जानेंगे कि वो लोग क्या बात करते हैं एक दूसरे से, ठीक है। तो इस पोएम को लिखा है एडवर्ड लियर ने। इनका बोर्न हुआ था ट्वेल्थ मई एटीन ट्वेल्थ में, ठीक है, और डेथ हो गया ट्वेंटी नाइन जनवरी एटीन एटी एट को, ठीक है। चलिए जानते हैं, फटाफट करते हैं, ठीक है। फर्स्ट स्टेंजा में क्या है? Said the duck to the kangaroo, good gracious, how you hop over the fields and the water too, as if you never would stop. My life is a bore in this nasty pond, and I long to go out in the world beyond. I wish I could hop like you, said the duck to the kangaroo. तो यहाँ पे जो वर्ड है, ठीक है, गुड ग्रेसियस, इसका मतलब होता है ना कि जैसे कि होते हैं ना कि सरप्राइज से जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि वाओ कितना अच्छा है, ऐसे होते हैं ना, उसे कहते हैं, ठीक है। हॉप, हॉप का मतलब होता है कि जंप करना। उसके बाद में है यहाँ पे बोर का मतलब तो पता है आप लोगों को, बोरिंग होना, ठीक है। नेस्टी पॉन्ड का मतलब होता है कि डर्टी पॉन्ड, गंदा सा पॉन्ड, ठीक है। उसके बाद में है long to go, long to go का मतलब होता है कि मेरा भी मन होता है, बहुत ज़्यादा विश है मेरा। बियॉन्ड, बियॉन्ड का मतलब होता है कि काफ़ी दूर तक, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कहा गया है चलिए जानते हैं। तो यहाँ पे जो है कहते हैं डक किससे, kangaroo से, ठीक है। डक कहती है kangaroo से कि ओ माय गॉड कि कैसे तुम जंप कर लेते हो, ठीक है, तुम फील्ड में भी जंप कर लेते हो, तुम लैंड में भी जंप कर लेते हो, यहाँ तक कि तुम पानी में भी जंप कर लेते हो, और ऐसा लगता है कि तुम जंप करने से कभी भी रुक नहीं सकते, ठीक है, तुम लगातार जंप करते ही रहोगे। और एक और एक तरफ मेरी लाइफ है जो कितनी ज़्यादा बोरिंग है, एकदम इस बेकार सी पॉन्ड में, ठीक है। इतनी ये जो नेस्टी पॉन्ड है ना, यहाँ पे कहा गया है कि मेरी जो लाइफ है वो इस नेस्टी पॉन्ड में, ये डर्टी सा पॉन्ड में, गंदा सा पॉन्ड में मेरी लाइफ एकदम क्या है, बोर हो चुकी है, ठीक है। And I long to go out in the world beyond. यहाँ पे कहते हैं, कहती है जो डक कि मैं भी इस दुनिया में क्या करना चाहती हूँ, घूमना चाहती हूँ, जैसे कि मेरा भी मन करता है कि तुम जैसे पूरे दुनिया में घूमते हो वैसे मैं भी घूमूँ, ठीक है। उसके बाद इस बेकार पॉन्ड से क्या करूं, बाहर निकलूं, और मेरा मन क्या करता है कि जैसे तुम जंप करते हो वैसे तुम्हारी तरह मैं भी जंप करूं। डक कहती है किससे, kangaroo से, ठीक है। तो जो फर्स्ट स्टेंजा है हमारा, ये फर्स्ट स्टेंजा में पूरा आपका जो डक है वो kangaroo से ये सब कहती है, ठीक है। सेकंड स्टेंजा में क्या है, please give me a ride on your back, said the duck to the kangaroo. I would sit quite still and say nothing but quack the whole of the long day through, and we'd we will go to the dee and the jelly bo Lee, over the land and over the sea. Please take me a ride, oh do, said the duck to the kangaroo.
ठीक है, तो यहाँ पे जो कहा गया है कि please give me a ride on your back, यहाँ पे जो डक है वो किससे कहती है, kangaroo से कहती है, ठीक है, कि मुझे क्या करो, अपने ऊपर बिठा लो, ठीक है, मुझे अपने पीछे बिठा लो। Said the duck to the kangaroo, duck कहती है किससे, kangaroo से। I would sit quite still and say nothing but quack, कहती है कि मैं कुछ भी नहीं करूँगी, मैं बिल्कुल भी तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करूँगी, सिवाय एक ही चीज़ करूँगी, बस वो है क्वैक। क्वैक के सिवा मैं और कुछ नहीं करूँगी, क्योंकि वो, वो आप लोगों ने डक को नोटिस किया होगा कि वो लोग क्या करते हैं, क्वैक क्वैक करते रहते हैं ना, तो वो बस वो कह रही है kangaroo से कि मैं कुछ नहीं करूँगी, अगर मैं तुम्हारे ऊपर बैठती हूँ ना तो मैं बिल्कुल भी तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करूँगी, सिवाय एक ही चीज़ बोलूँगी कि क्वैक क्वैक, ठीक है। The whole of the long day through, कहती है कि मैं पूरे दिन क्वैक के सिवा और कुछ भी नहीं कहूँगी, कुछ भी नहीं करूँगी। We will go to the Dee and the jelly bo Lee, कहते हैं कि हम दोनों ना डी में जाएँगे घूमने के लिए, जेली बोली में घूमने जाएँगे, ठीक है। ये जो जेली बोली है ना वो कुछ नहीं है, वो कोई place का नाम नहीं है, यहाँ पे कोई रियल में ऐसा कोई place है ही नहीं, यहाँ पे बस जो पोइट है हमारे वो ऐसे ही एक एग्जाम्पल हमें दिखाया गया है कि वो डक, अ, मतलब जो kangaroo से वो कहती है कि अगर तुम मुझे घुमाने के लिए ले चलोगे तो हम यहाँ जाएँगे घूमने के लिए, वहाँ जाएँगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जैसे एक एग्जाम्पल की तरह हमें दिखाया गया है, ठीक है। तो आप लोग मत सोचना कि जेली बोली दी ऐसा कोई नाम है, हम तो कभी गए ही नहीं, तो ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। Over the land and over the sea, कहते हैं कि तुम मुझे अपने बैक में बिठा लो, हम लोग लैंड में भी घूमने जाएँगे, सी पे भी जाएँगे, जैसे तुम कूदते हो ना, कैसे तुम हॉप करते हो, वैसे ही तुम मुझे लेकर हॉप करना, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, जेली बेली में जाएँगे, जेली बोली में जाएँगे, ठीक है, और उसके बाद में लैंड के ऊपर से जाएँगे, सी के ऊपर से जाएँगे। Please take me a ride oh do, कहते हैं कि प्लीज़ मुझे ले चलो ना, मैं, मैं घूमना चाहती हूँ, ऐसे कहती है, ठीक है। Said the duck to the kangaroo, duck कहती है किससे, kangaroo से। तो ये जो हमारा फर्स्ट स्टेंजा और सेकंड स्टेंजा है, यहाँ पे डक ही किससे कहती है, kangaroo से कहती है, वो अपनी ही वो अपनी ही बातें कर रही है, ठीक है, और यहाँ पे kangaroo जो है वो बस सुन रहा है। तो अब जानेंगे कि थर्ड स्टेंजा में क्या kangaroo कुछ कहता है या डक ही कुछ कहेगी, ठीक है। Said the kangaroo to the duck, तो फाइनली यहाँ पे जो kangaroo है वो डक से कहता है, ठीक है। This requires some little reflections. Perhaps on the whole it might bri-, uh, bring me luck, and there seems but one objection, which is if you will let me speak so bold, your feet are unpleasantly wet and cold, and would probably give me the rheumatism, said the duck kangaroo. ठीक है, तो यहाँ पे क्या कहा गया, यहाँ पे फाइनली जो थर्ड स्टेंजा में kangaroo जो डक से कहता है, क्या कहता है, वो कहता है कि तुमने जो कुछ भी कहा उस बारे में मैंने भी बहुत सोचा, ठीक है, लेकिन हो सकता है एक तरह से ये भी है कि हो सकता है कि अगर मैं तुम्हें अपने बैग में बिठा कर ले जाऊँ तो मेरे लिए ही कुछ अच्छा हो जाए, मेरे लिए ही वो लक साबित हो जाए, ठीक है, पर तुमने जो कुछ भी कहा उसके लिए एक ऑब्जेक्शन है मेरे साइड से, ठीक है, ऐसा नहीं कि मैं तुम्हें ले जाना नहीं चाहता, बट एक ऑब्जेक्शन तो है मेरे साइड से।
तुम चाहती हो कि तुम मेरे साथ चलो तो मैं बोल्डली तुम्हें बताना चाहूँगा कि जो तुम्हारा फिट है ना, ठीक है, वो क्या होता है, पूरा ठंडा सा है, एकदम भीगा होता है, क्योंकि जो ऑब्वियसली जो डक है वो दिन भर ट्वेंटी फोर आवर्स क्या करती है, पानी में ही रहती है ना, पॉन्ड में रहती है। तो जो लोग पानी में रहेंगे चौबीस घंटा, उसकी तो पैर जो उसकी जो फिट है वो तो भीग मतलब गीला ही रहेगा ना, वो तो वेट ही रहेगा। तो जो kangaroo है वो डक से कहता है कि मैं तुम्हें ले जाना चाहता हूँ, बट एक ऑब्जेक्शन है, क्योंकि तुम्हारा जो फिट है ना वो क्या है, बहुत ज़्यादा ठंडा है, बहुत ज़्यादा भीगा है, ठीक है, क्या पता है उससे मुझे फीवर हो जाए, उससे मुझे रूमटीज हो जाए। यहाँ पे जो एक वर्ड है मैं आप लोगों को बता दूँ, ये रूमटीज, ठीक है, रूमटीज का मतलब होता है यहाँ पे कि फीवर होना, ठीक है, और सॉरी रूमटीज का मतलब होता है जैसे कि बॉडी में पेन होना, ठीक है, जैसे कि ठंड के वजह से हमें कैसे बॉडी में पेन हो जाता है, उसी चीज़ को जो kangaroo है वो डक से कहता है कि क्या पता तुम्हारा जो भीगा सा जो फिट है उसके वजह से मुझे रूमटीज हो जाए, मुझे बॉडी पेन हो जाए, ठीक है। थर्ड स्टेंजा में kangaroo से डक ने कहा, और सॉरी kangaroo ने डक से कहा। तो फोर्थ स्टेंजा में क्या होता है, Said the duck as I sat on the rocks, I have thought over it completely, and I bought four pairs of wool socks which fit my web feet neatly. And to keep out the cold I have bought a cloak, and every day a cigar I will smoke, all to follow my own dear true love of a kangaroo. ठीक है, तो फोर्थ स्टेंजा में डक कहती है kangaroo से, जब वो सब सुन लेती है ना कि उसे एक ऑब्जेक्शन रहता है kangaroo को, तब डक क्या कहती है, डक यहाँ पे कहती है कि जैसे ही मैं रॉक्स पे बैठी हूँ मेरे दिमाग में कुछ आया, ठीक है, जैसे तुमने कहा तो मैंने सुना, मेरे दिमाग में भी क्या आया, बहुत कुछ आया, मैंने कुछ मैंने भी इस बारे में बहुत सोचा, ठीक है, इसलिए मैंने क्या किया, चार जोड़े क्या खरीद लिए, सॉक्स खरीद लिए, ठीक है। यहाँ पे कहा गया है आ, कि फोर पेयर्स, ठीक है, ऑफ वर्स्ट सॉक्स। तो यहाँ पे मतलब होता है कि चार जोड़ा उसने क्या खरीदा, एक मोजा खरीदा, ठीक है। अब चार पेयर्स हो गया तो आपका कितना हो गया, टोटल पीस कितने हो गए, एट हो गए। तो वो जो डक है वो कहती है kangaroo से कि जो तुमने कहा मैंने सुना, ठीक है, और मैं वही जब वही सब सोच सोच के ऐसे रॉक्स पे बैठी हुई थी तो मेरे दिमाग में भी कुछ आया, ठीक है। मैंने क्या सोचा, ये सब मेरे बात मतलब ये ये सारी चीज़ें ना मेरे दिमाग में भी आया था, इसलिए मैंने क्या कर लिया था, मैंने चार जोड़े जो मोजे खरीद लिए थे, ठीक है। अब चार जोड़े मोजे से क्या होगा, which fit my web feet neatly, तो कहती है कि अगर वो चार जोड़े जो मोजे है उसे मैं अगर अपने फिट में पहन लूँगी, मतलब जो वेब जो डक के फिट होते हैं ना उसमें अगर वो पहन लेंगी तो क्या हो जाएगा, वो जो पैर उसका भीगा हुआ था, जो उसका फिट जो क्या था वेट था, वो चीज़ से उसे kangaroo को बिल्कुल भी नुकसान नहीं होगा, ठीक है, उसे रूमटीज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसका पैर भीगा ही नहीं रहेगा, वो तो सॉक्स से कवर रहेगा ना।
तो यहाँ पे जो है डक वो kangaroo से कहती है कि मैंने सॉक्स खरीद लिए हैं तो मैं क्या करूँगी, उस सॉक्स को अपने फिट में पहन लूँगी। तो उससे तुम्हें क्या होगा, ठंड नहीं लगेगा और तुम्हें तुम्हें ठंड से बचने के लिए मैं क्या करूँगी, एक श्रग क्लॉक भी पहन लूँगी। यहाँ पे है क्लॉक क्लॉक का मतलब होता है श्रग पहनना, जैसे कि जो गर्म कपड़े होते हैं ना ठीक है, वो पहन लूँगी मैं। और यहाँ पे जो वॉच सॉक्स का मतलब होता है ना कि वूल से बने हुए जो सॉक्स होते हैं, उसे कहते हैं, ठीक है। तो वो कहती है कि मैं तुम्हें बचाने के लिए ठंड ना लगे, इसलिए मैं वूल के क्या करूँगी, सॉक्स भी पहनूँगी और श्रग्स भी पहन लूँगी, जो पूरे कवर रहते हैं वो भी पहन लूँगी और हर दिन मैं सिगर भी स्मोक करूँगी, ठीक है, जिससे मेरी बॉडी क्या हो जाए वार्म हो जाए, ठीक है, जिससे मेरी बॉडी क्या हो जाए, गर्म हो जाए और इससे तुम्हें बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो। All to follow my own dear true love of a kangaroo. और ये सब मैं किस लिए कर रही हूँ, ये सब मैं सिर्फ तुम्हारे लिए कर रही हूँ, बिकॉज मुझे चिंता है तुम्हारे लिए ना, बिकॉज मेरे लिए एक लव है, तुम्हा मतलब तुम्हारे लिए मेरे तरफ से एक क्या है, लव है, मैं केयर करती हूँ तुम्हारी, ठीक है। तो फिफ्थ स्टेंजा में क्या होता है, said the kangaroo, I am ready all in the moonlight pale, but to balance me well dear duck sit steady and quiet at the end of my tail. So away they went with a hop and a bound, and they hopped the whole world three times round, and who so happy oh who as the duck and the kangaroo. तो फिफ्थ स्टेंजा में ये सारी चीज़ें जो फोर्थ स्टेंजा में डक ने कहा kangaroo से, ये सारी चीज़ें सुनने के बाद क्या kangaroo रेडी होगा? तो हाँ, फिफ्थ स्टेंजा में यही कहा गया है कि kangaroo जो है वो कहता है डक से कि ठीक है मैं रेडी हूँ, ठीक है। जब मून लाइट होगी ना, जैसे कि जब मून लाइट पैल का मतलब होता है ना कि चांदनी जो रात होती है वो कितनी खूबसूरत होती है ना, तो वो कहती है कि मैं रेडी हूँ और तुम्हें जो चांदनी रात है ना उसमें मैं तुम्हें घुमाने के लिए ले चलूंगा, ठीक है। But to balance me well dear duck sit steady. यहाँ पे कहता है kangaroo जो कि लेकिन तुम्हें क्या करना होगा, मुझे बैलेंस रखने के लिए तुम्हें एकदम केयरफुली बैठना पड़ेगा, बैलेंस बनाए हुए, ताकि मैं भी ना गिरूं और तुम भी ना गिरो, ठीक है। And quiet at the end of my tail, और कहता है कि तुम अगर बैठोगी तो मेरे जो टेल है ना उसके एकदम एंडिंग वाले पोर्शन पे बैठना, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये kangaroo है, उसके टेल पे वो डक जो है एकदम एंडिंग वाले पोर्शन पे बैठी हुई है, एकदम लास्ट वाले चीज उस पे, ठीक है। तो kangaroo कहता है कि बैलेंस बनाने के लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, एकदम मेरे टेल के एंडिंग वाले पार्ट में बैठना होगा, ठीक है। So away they went with a hop and a bound. अब वैसे ही वो बैठ जाती है और मतलब वो लोग क्या करते हैं, एकदम कूद कूद कर ऐसे हॉप करते हुए, ठीक है, ये देख सकते हैं आप लोग कि किस तरह हॉप करते हुए वो उसे लेके जा रहा होता है। And they hop the world whole world three times round. और वो लोग ऐसे ही हॉप हॉप करते हुए, मतलब ऐसे ही जंप करते करते वो लोग वर्ल्ड को थ्री टाइम्स क्या कर लेते हैं, राउंड कर लेते हैं, मतलब घूम लेते हैं, थ्री टाइम्स वर्ल्ड में घूम लेते हैं, ठीक है।
And who so happy और हु, अब इसमें से कौन ज़्यादा हैप्पी है, कौन है? As the duck and the kangaroo. Duck भी हैप्पी है एंड kangaroo भी हैप्पी है। तो इसी के साथ हमारा ये पोएम कंप्लीट हुआ। आई होप आप लोगों को समझ में आया हो। कोई भी डाउट्स हो आप लोग मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। सो, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much.